anxiety और depression से छुटकारा कैसे पाए, इसके बारे में मैं आज बातचीत करने वाला हूं। मेरा नाम है Dr. Deepak Kelkar. मैं मनोविकार, sex रोग, सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ति तज्ञ हूँ। महाराष्ट्र में पिछले चालीस साल से अकोला में प्रैक्टिस कर रहा हूँ। anxiety और depression बहुत ही कॉमन है, बहुत कॉमन। मतलब सौ में से पंद्रह लोगों को एक तो anxiety depression है, दोनों भी है या दोनों में से एक। पाँच प्रतिशत लोग ऐसे हैं कि जिनको ट्रीटमेंट की आवश्यकता है और वो ट्रीटमेंट ले रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा मात्रा है हमारे देश में। तो ये स्टैटिस्टिक्स बताता है कि भाई इतना सारा प्रॉब्लम है तो ये क्यों हो रहा है, पहले था क्या ऐसा, अभी भागा दौड़ी का जीवन जो हो रहा है उससे स्ट्रेस हो रहा है क्या। काफ़ी सारा स्ट्रेस हर इंसान फेस कर रहा है। जितनी ज़िंदगी आसान हो रही है उतना ज़्यादा स्ट्रेस बढ़ रहा है। तो इसके बारे में बता रहा हूँ कि anxiety depression किसके लक्षण क्या है, इसको कैसा डील करे, छुटकारा कैसे पाए। अभी जो व्यक्ति मेरे पास में आए थे कुछ दिन पहले, तो करीब करीब उम्र तीस इकतीस साल की है, और उन्होंने बोला कि मेरी मुझे बहुत anxiety लगती है और उससे उनको नींद नहीं आती, बीच बीच में बहुत गुस्सा आता है छोटी छोटी बातों के ऊपर, और बेचैनी आ जाती है, कंफ्यूज माइंड में रहते हैं, कभी कभी पैर की अंगार होती है, उनको ऐसा लगता है कि लोग अपने बाजू में बैठे हैं, कभी कभी ऐसा भास हो जाता है, या इतनी anxiety होती है कि उनको लगता है कि लोग मेरे तरफ देख रहे हैं, उनको मालूम है, खुद होके बोलते हैं कि नहीं नहीं ऐसे लोग क्यों मेरे बारे में बात करेंगे, लगता है उनको कि भाई लोग मेरे बारे में बात कर रहे हैं क्या, लोग मेरे को अवॉइड कर रहे हैं क्या, ऐसा भी लगता है। तो टिपिकल anxiety के लक्षण क्या होते हैं बताता हूँ मैं आपको अभी। ये तो जनरल उसने इन्फॉर्मेशन दिया मुझे। टिपिकल anxiety लक्षण है कि भाई फीलिंग नर्वस और वरिंग, बहुत ही मतलब वरी चिंता, बहुत चिंता और अननोन चिंता है, मतलब कोई चिंता का कारण नहीं दिखता उनको तो भी चिंता है, और उनको लगता है कि कुछ तो भी धोखा हो जाएगा, कुछ तो भी गड़बड़ हो जाएगी, कुछ तो भी हो जाएगा जो विपरीत है, इसलिए उनको मतलब ऐसी घबराहट है, बेचैनी है, उनका हार्ट रेट बहुत बढ़ा हुआ रहता है, धड़कन दिल धड़ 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 कर रहा है, जो नाड़ी है बहुत तेज चल रही है, सांस बहुत फूल रही है, जोर जोर से सांस ले रहे हैं, फिर पसीना बहुत ज़्यादा आता है, हाथ कांपना, हाथ थर थर करना, फिर थकान जल्दी आ जाना, कंसंट्रेशन नहीं होना, कोई भी काम के ऊपर कंसंट्रेशन नहीं करते, थॉट्स अलग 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 आते हैं, चिंता के विचार आते रहते हैं, नींद नहीं आती है, नींद बहुत देरी से आती है या आ गई तो उखड़ जाती है। और ये लोगों को पेट विकार बहुत ज़्यादा रहता है, बहुत ज़्यादा पेट विकार, बहुत ज़्यादा लोगों को ज़्यादा पेट विकार है। और पेट विकार में एसिडिटी है, पेट फूलना है, डकारे आना, भूख नहीं लगना, डिस्टेंशन होना, गैसेस डिस्टेंशन हो जाता है, और बहुत ही रेस्टलेसनेस उनको हो जाता है। और फिर वरी बहुत ज़्यादा, मतलब चिंता बहुत, जहाँ जहाँ उनको टेंशन आता है वो छोटी छोटी बातें वो अवॉइड करते रहते हैं, और छोटी छोटी बात के ऊपर भी टेंशन आता है, मतलब बेटा बेटी घर में नहीं आई, लेट हो गया तो, बाइक पे जा रहे तो एक्सीडेंट होगा क्या, कार में जा रहे तो एक्सीडेंट होगा क्या, बस में जा रहे तो एक्सीडेंट होगा क्या, फिर कोई शौक लगेगा क्या, कोई मारेगा क्या, कोई अपने को फंसा देगा, फिर नींद नहीं आना, फिर अपने अपनी प्रॉपर्टी निकल जाएंगी, अपना पैसा निकल जाएगा, अपने रिश्ते खराब हो जाएंगे क्या, उसने ऐसा क्यों बोला, उसने वैसा क्यों बोला, फिर ऐसा उसने बोला इसका मतलब वो अपने बारे में बुरा सोच रहा है। कुछ भी विचार चिंता कंटिन्यूस लगे रहती है लगे रहती है और उसमें प्रॉब्लम आता है। अब क्या इतनी यदि anxiety है, मतलब इतनी सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम जो है दिमाग की, वो इतनी एक्टिवेट हुई है, इतनी ज़्यादा काम कर रही है, उसमें क्या होता है, उसमें एड्रेनालिन सर्ज होता है, एड्रेनालिन हार्मोन जो है बहुत ज़्यादा सीक्रेट होता है, स्टीरॉयड सीक्रेट होते हैं। और जब एड्रेनालिन और स्टीरॉयड जो है, जो दो सैनिक है, ये सैनिक है, इनको काम में लगाना पड़ता है कि भाई अभी फाइट करो, कुछ तो भी होने वाला है, इसलिए वो हार्मोन बहुत ज़्यादा सीक्रेट होते हैं और उसमें फिर बी पी बढ़ सकता है, अटैक आ सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो अभी इसमें कब डॉक्टर का सलाह लेना चाहिए, मतलब डॉक्टर को कब कांटेक्ट करना चाहिए आपने? एक तो क्या है कि भाई आपको बहुत ज़्यादा चिंता है, फिक्र है, और उसका परिणाम रिश्तों के ऊपर हो रहा है, काम के ऊपर हो रहा है, जिंदगी में हो रहा है, बहुत डर है और डर की वजह से आप बहुत अपसेट हुए और वो डर कंट्रोल करना आपको बहुत मुश्किल हो रहा है, इसकी वजह से depression ज़्यादा है, नर्वसनेस है, उदासीनता है, और कोई काम में मन नहीं, होपलेसनेस है, मतलब निराशा है, हेल्पलेसनेस है कि भाई अपने को कोई सपोर्ट करने वाला नहीं, अपन अकेले पड़े हैं और कोई काम में रुचि नहीं, ऐसे depression के भी लक्षण इसके साथ में है। और कभी कभी सुसाइड के थॉट भी आते हैं, तो डेफिनेटली डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए। हो सकता है कि आपको anxiety है क्योंकि आपको कोई ना कोई फिजिकल प्रॉब्लम है और उसकी वजह से anxiety आ रही है, क्योंकि अटैक तो नहीं आएगा, और कुछ थोड़ा बहुत बी पी है या थोड़ा चेस्ट पेन हो रहा है या थोड़ा पेट में कुछ तो भी हो गया है, तो लोगों को इतना फिक्र लगता है कि बस वो चालू हो जाते इन्वेस्टिगेशन करना। तो वो ऐसा कोई फिजिकल प्रॉब्लम है तो फिर डॉक्टर को बता देना चाहिए कि भाई फिजिकल प्रॉब्लम में कोई प्रॉब्लम है क्या और उसके लिए कोई दवाई लेना जरूरी है क्या। अदरवाइज बहुत ज़्यादा anxiety है तो हम, मतलब मैं जब मेरे पास में ये पेशेंट आते हैं तो मैं क्या करता हूँ, पहले उनको मेडिसिन देता हूँ ताकि उनकी anxiety पहले रिलीव हो जाए। क्या है कि जो सिम्टम है, हाथ कांपना, पसीना आना, छाती में धड़कन, तो वो इतना बेचैनी है और उसको कुछ बोले तो वो सुनने के मूड में नहीं रहता है, सुनने की अवस्था में नहीं रहता है। तो उसको हम पहले प्रोप्रानोलोल, अल्प्राजोलाम, depression रहा तो anti depression, tricyclic anti depressants या फ्लॉक्सिटीन या फिर क्लोनाज़ेपाम, ऐसी दवाइयाँ देता हूँ मैं कि जिसमें anxiety कम हो जाती है। फिर उसके साथ साथ जो है दवाइयाँ जो कॉन्फिडेंस बूस्टअप करती है, लाइक मोडाफिनिल जैसी रहती है या मिथाइलफेनिडेट है, कि जिससे कॉन्फिडेंस बूस्टअप होता है, अच्छा लगता है, तो वो दवाई देते हैं। नींद नहीं आती है लोगों को तो नींद की दवाई देते हैं। तो ये हो गया दवाई का। दवाई के साथ साथ फिर उनको परमानेंट इलाज करने की ज़रूरत है, जिसमें कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी, मतलब rational emotive behaviour therapy R E B T, या फिर हिप्नोथेरेपी बेस्ट है इसमें कि भाई रिलैक्सेशन एक्सरसाइज उनको सिखाओ, visualisation, hypnotherapy, hypnotism, hypno counselling सब सिखाता हूँ मैं। और जहाँ जहाँ उनको डर लगता है, जो जो चीज़ों से, जो जो सिचुएशन से डर लगता है, उनको इमेजिन करो, रिलैक्स हो जाओ, और उनको सेशंस दिए हिप्नोसिस के लिए, बहुत फ़र्क पड़ जाता है। बोलते हैं कि यार मैं पहले आता तो अच्छा होता था। तो ऐसी सब ट्रीटमेंट उनको देते हैं तो उनको बहुत अच्छा आराम पड़ता है। उनको बार बार हमको यही बताना पड़ता है काउंसलिंग में कि भाई आपका जो डर है वो डर रैशनल है कि इरेशनल है, क्या ये सही है कि नहीं है, क्या इसको एविडेंस है क्या, कोई प्रूफ है क्या, कोई सबूत है क्या कि ये बुरा हो जाएगा या कुछ तो भी घटना घटित हो जाएगी, ऐसा कोई लगता है? क्यों लगता है? अच्छा, विचार जो आ रहे हैं वो ऑटोमेटिक आ रहे हैं, वो आपके कंट्रोल में है क्या? वो भी नहीं है, तो फिर क्या डरना क्यों है? ऐसा जब काउंसलिंग करते हैं अलग तरह से और दवाइयाँ देते हैं तो धीरे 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 उनको अच्छा लगने लगता है। मगर इसके पहले ये भी देखना जरूरी है कि उनको कोई फिजिकल प्रॉब्लम तो नहीं है, क्योंकि ये सब लक्षण हाइपरथायराइडिज्म में भी दिखते हैं। तो वो एक टेस्ट करना पड़ता है कि थायराइड हार्मोन जो है उसकी कंडीशन क्या है, थायराइड बराबर सिक्रेट हो रहा है कि नहीं हो रहा, या बाकी कोई फिजिकल कंडीशन है क्या, और वो यदि है तो उसका भी इलाज करना होगा कि उसके सिम्टम भी ऐसे दिखते हैं। तो ये बहुत ही ट्रीटेबल कंडीशन है, अच्छा व्यक्ति हो सकता है, प्रोडक्टिविटी उसकी अच्छी बढ़ सकती है और वो अच्छा जीवन जी सकता है। तो ये anxiety, कोई भी तरह की anxiety रहो, भले वो पैनिक अटैक रहो, फोबियाज रहो, social anxiety है, जो भी है वो इलाज करके ठीक होना संभव है। आप ऐसा जीवन अपना बर्बाद नहीं कर सकते हैं कि मैंने मुझे anxiety में घर के बाहर नहीं जा सकता हूँ, सोशल फोबिया है, कुछ नहीं कर सकता हूँ, और वो कुछ करता नहीं करके रिलेटिव भी कुछ उसके ऊपर इलाज नहीं करते, बैठने देते हैं घर पे, और धीरे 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 वो खलास हो जाता है। तो ऐसा ना करते हुए आप प्रोफेशनल की हेल्प ले सकते हैं और आपका जीवन बहुत ही सुंदर, अति सुंदर, जो जीवन के ऊपर आप प्यार करेंगे, जो जीवन में शांति होंगी, सफलता होंगी, समाधान होगा, ऐसा जीवन जी सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगा तो जो लोगों को शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो। Thank you very much.